सो हेलो दोस्तों, मैं Kawal आप सबका स्वागत करता हूं आज के हमारे खास लेक्चर में, जहां पर हम sufi movement के बारे में बात करेंगे। First of all sorry for the delay, there was some technical issue in the studio जिसकी वजह से थोड़ा डिले हो गया लेक्चर। मैं आशा करता हूं कि आप उसका बहुत ज़्यादा बुरा नहीं मानेंगे। और अगर हम आज के इस लेक्चर की बात करें, this comes after the completion of our whole series, जहाँ पर हमने bhakti movement के ऊपर पांच लेक्चर्स के बारे में स्टडी किया था। इन डिटेल हमने हर एक चीज़ के बारे में देखा, पढ़ा, समझा और bhakti movement किस तरह से आया, मेंस पर्सपेक्टिव से देखा, कितने संत आए उनके बारे में समझा। तो अभी तक हम bhakti movement में से हर एक चीज़ को कवर कर चुके हैं। और bhakti movement का एक अनदर पार्ट है जो कि है sufi movement, जिसमें से क्वेश्चन देखने को मिलता है। ऑल्दो पिछले बहुत सालों में इसमें से क्वेश्चन नहीं आया, पर फिर भी क्योंकि एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है उसको आज के लेक्चर के अंदर हम कवर करेंगे। And basically primarily from the mains point of view हम चीज़ों को देख लेंगे और प्रीलिम्स में अगर किसी भी तरह के क्वेश्चन पूछे जाते हैं उसके बारे में मैं आपको बता दूंगा। गुड इवनिंग एवरीवन, प्लीज़ एक बार ये बता दीजिए कि ऑडियो वीडियो सब कुछ सही से चल रहा है तो फिर मैं आगे प्रोसीड करूंगा। ठीक है, तो यहाँ पर अगर हम सबसे पहले sufi movement को समझने की कोशिश करें, जैसे हमने bhakti movement के बारे में पढ़ा था कि bhakti movement का जो हमारे को रेफरेंस है वो उपनिषद के अंदर देखने को मिलता है, फिर गीता के अंदर हमारे को देखने को मिलता है। तो ये जो भक, bhakti movement है जो कि थ्री फॉर्म्स ऑफ सेल्वेशन है, एक तो है कर्म मार्ग, ज्ञान मार्ग और भक्ति मार्ग। तो ये बहुत पुराना हमारा way of practising the devotion to God है। ऑन द कंपैरिजन में अगर हम sufi movement की बात करें तो ये रिलेटिवली न्यूअर कंसेप्ट है in terms of newer concept के हिसाब से, क्योंकि जब आप भक्ति या फिर sufi movement की बात करते हैं तो ये जो धर्म में कुरीतियां आ चुकी हैं, सुपरस्टिशंस आ चुके हैं या फिर इल प्रैक्टिसेस आ चुके हैं, उसको दूर करने की बात करते हैं। अब अगर हम इस्लाम की बात करें, इस्लाम की बात करते हैं, सो ये जो धर्म है वो प्रॉफिट मोहम्मद के साथ आया। सिक्स सेंचुरी के आसपास का इनका आगमन है और उसके बाद हमारे को इस्लाम देखने को मिलता है। इस्लाम की बात करें तो वो कुरान के हिसाब से चलता है और जो कुरान में लिख दिया गया है वही सच है। तो it is a kind of orthodox religion जो टाइम के साथ नहीं बदला। पर यहाँ पर कुछ सूफी संत आने शुरू हो जाएंगे। सूफी संतों का क्या मतलब है? जिन्होंने भगवान को पाने का एक सही और आसान रास्ता बताया as compare to the verses और the teachings of the Islam या फिर कुरान।
जैसे कि, कि अगर हम म्यूज़िक की बात करें, म्यूज़िक इस्लाम के हिसाब से प्रोहिबिटेड है कि आप म्यूज़िक वगैरह नहीं बना सकते, या फिर पेंटिंग्स की अगर आप बात करें तो वो प्रोहिबिटेड है। पर यहाँ पर जो सूफ़ी संत आएंगे वो कहेंगे कि ऐसा कोई ज़रूरी चीज़ नहीं है कि अगर आप, अ, ट्यून्स के थ्रू, कवालीज आपने सुनी होंगी, कूं फाया कूं जो आप, अ, ने बहुत फेमस गाना सुना होगा which is a form of qawwali, तो वहाँ पर जिस चीज़ की वो डिपिक्शन की गई है वो इसी सूफ़ी संतों की डिपिक्शन की गई है कि वो गाना बजाने के थ्रू भगवान को पाने की कोशिश कर रहे हैं। और यहाँ पर जो धर्म है वो इस्लाम है, पर इस्लाम में तो म्यूज़िक की प्रोहिबिशन है, तो उसी के चलते ये जो एक ऑफशूट निकल के आता है इस्लाम के अंदर, इसी वजह से इसको बहुत लंबे टाइम तक इसको रेस्ट्रिक्ट और बैन करने की कोशिश की गई, क्योंकि इस्लाम के हिसाब से नहीं चल रहे और जो रास्ता इस्लाम या फिर कुरान बताता है भगवान को पाने का, उसके अगेंस्ट चलते हुए एक ऐसे सेट ऑफ प्रैक्टिसेस, एक ऐसे तरीकों को इन्होंने निकाला कि हम भगवान को इस आसान तरीके से भी पा सकते हैं। जिस तरह से आपने bhakti movement के अंदर देखा कि जो भगवान को पाने का रास्ता है वो सिर्फ ब्राह्मण्स को ही नहीं बल्कि हर एक कास्ट के लिए अवेलेबल है, हर एक क्लास के लिए अवेलेबल है। ऐसा नहीं है कि अगर आप संस्कृत में को नहीं जानते तो आप भगवान को नहीं पा सकते, आप अपनी लैंग्वेज के अंदर भगवान को याद करिए। उसी तरह से जो sufi movement है वो भी एक ऑफशूट है जो कि जितनी भी कुरीतियां आ चुकी हैं उसको दूर करने की कोशिश करता है और एक आसान रास्ता दिखाता है भगवान को पाने का। अगर कल को आ जाए कि इन दोनों में से कौन सा पुराना है हमारे इंडिया की अगर हम बात करें तो जो bhakti movement है वो हजारों साल पुराना है, उपनिषद्स और गीता के टाइम का है, वहां पर हमारे को रेफरेंस देखने को मिलते हैं। बट क्योंकि इस्लाम धर्म खुद में ही सिक्स सेंचुरी सी के आसपास हमारे इंडिया में आया तो sufi movement कंपैरेटिवली बाद में आता है। पर अगर हम इन दोनों की बात करते हैं, भक्ति और sufi movement की, bhakti movement का आगमन हमारे इंडिया में सातवीं आठवीं सदी में बताया गया है और sufi movement का आगमन भी सातवीं आठवीं सदी में बताया गया है अगर हम मिडेवल indian history की बात करें। और sufi movement हमारे इंडिया में किस तरह से आया, अब आपको पता होगा कि पहला Islamic invader into our country Mohammad bin Qasim 786 C, sorry Mohammad bin Qasim. तो being the first Muslim invader into our country, तो ये आए और जैसे जैसे इस टाइम पीरियड के बाद जो फॉरेन इन्वेजन्स होनी हमारे इंडिया में शुरू हुई तो सिर्फ फॉरेन इन्वेडर्स ही नहीं आए बल्कि उसके साथ साथ बहुत सारे ट्रैवलर्स भी आए, बहुत सारे मर्चेंट्स भी आए। और इन ट्रैवलर्स और मर्चेंट के साथ कौन आए हमारे इंडिया में, ये सूफी संत भी आएंगे और इनके द्वारा फिर इंडिया के अंदर इस चीज़ को प्रमोट किया जाएगा, प्रोपगेट किया जाएगा सूफीज़्म को। सो सूफीइज्म या फिर sufi movement, बेसिक तरीका क्या है, भगवान को मेडिटेशन के थ्रू, ट्यून्स के थ्रू या फिर स्ट्रिक्ट डिसिप्लिन के थ्रू पाने की कोशिश करना। और मैंने आपको ये भी पढ़ाया था, अगर हम bhakti movement की बात करें तो ये माना जाता है क्योंकि उस टाइम पीरियड के अंदर सातवीं आठवीं सदी के आसपास क्योंकि sufi movement हमारे इंडिया में आया, सॉरी <laughs> कई बार ये हो जाता है, और इसी वजह से bhakti movement का भी शुरुआत होती है जो कि काफ़ी हज़ार सालों से शांत पड़ी हुई थी, क्योंकि उसको काउंटर करने के लिए, क्योंकि sufi movement ऑल्दो भगवान के बारे में बता रहा है, सब कुछ वही हो रहा है, पर धर्म कौन सा है? इस्लाम, हमारे इंडिया का धर्म है हिंदुइज्म, तो उस वजह से bhakti movement भी एक तरह से इसका ऑफशूट दिखाया गया है कि sufi movement की वजह से bhakti movement हमारे को इंडिया में देखने को मिलता है। ये सारा बैकग्राउंड मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि sufi movement कैसे आया, किस तरह से प्रमोशन हुई, किस तरह से प्रोपगेशन हुई। अब अगर हम सूफीज्म की बात करें तो विद द टाइम इसमें बहुत सारे आगे सेक्ट्स बन जाएंगे, सिलसिलास बन जाएंगे। सिलसिलास बेसिक सिलसिला क्या है कि एक गुरु हुआ, उसके आगे उसके शिष्य होने लगे, उसके और ज़्यादा डिसाइपल्स होने लगे, और विद द टाइम वो मिलके एक सिलसिला बना देंगे कि गुरु फिर उसके आगे और सारे डिसाइपल्स, बहुत सारे स्कूल्स बन जाएंगे। इन स्कूल्स में बेसिक डिफरेंस क्या है कि किस तरह की उनकी आइडियोलॉजी थी। जैसे हम शुरावादी स्कूल की बात करते हैं, नक्शबंदी स्कूल की बात करते हैं, कि उनका क्या विचार थे, किस तरह से वो भगवान को मानते थे, स्टेट के साथ उनके क्या रिलेशंस थे। यहाँ पर से क्वेश्चन आपको कल को प्रीलिम्स में पूछा जा सकता है, उसको अभी हम कवर करेंगे। क्या इस सारे बच्चों को ये बैकग्राउंड समझ में आ गया sufi movement का, कहाँ से आया, क्यों आया, किस वजह से आया, एंड अल्टीमेटली क्या ये करेंगे? क्या ये सबको समझ में आ गया? प्लीज़ एक बार रिप्लाई कर दीजिए, प्लीज़ एक बार जल्दी से रिप्लाई कर दीजिए, देन आई विल कंटिन्यू. भैया पानी दे देना। तो आइए फिर आगे कंटिन्यू करते हैं। सो sufi movement, अगर हम शब्द सूफी की बात करें, so it is derived from the word wool in Arabic which means referring to simple cloaks worn by the early Muslim ascetics. मतलब जो लोग घूम के जगह जगह के ऊपर घूम के भगवान को पाने की कोशिश करते हैं, जो मुस्लिम हैं, आपने देखा होगा कि वो सफ़ेद चोगों को पहनते हैं, बड़े बड़े खुले कपड़े पहनते हैं सफ़ेद कलर के, और उस शब्द से, उस वूल के शब्द से ये हमारे को सूफी शब्द देखने को मिलता है। याद वगैरह कुछ नहीं करना, सिर्फ बेसिक अंडरस्टैंडिंग यहाँ पर बात कर रहा हूँ। जहाँ पर बहुत ज़रूरी कोई इन्फॉर्मेशन होगी मैं खुद से स्टार मार्क कर दूंगा, सिर्फ उसको पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से रट लेना।
सूफीज्म का मतलब है it also means purity and thus Sufi can be understood who kept their heart pure and through their ascetic practices could communicate with the God. और यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, वो क्या है, तसव्वुफ। ये जो तसव्वुफ एक कंसेप्ट है, ये बताता है कि भगवान को हम किस तरह से पा सकते हैं। It stresses of self realization कि आप खुद को जानिए, आपको खुद से भगवान मिलेगा। Tolerance, righteousness and universal love for all की जैसे आपने देखा होगा कि धर्मों में क्या सिखाया जाता है कई बार कि जो हमारा धर्म है वही सबसे पैरामाउंट है, वही सबसे सुप्रीम है, but that is not the reality. यहाँ पर सूफीज्म हमारे को ये भी समझाने की कोशिश करता है कि आपको यूनिवर्सल लव होना चाहिए हर एक प्रति, हर एक के प्रति, इक्वालिटी, यूनिवर्सल लव, ब्रदरहुड, इस तरह के कंसेप्ट्स को प्रमोट करने की कोशिश करते हैं। और अगर हम सबसे पहले सूफी संत की बात करें, so she was Begum Rabia of Basra in Iraq. इस कंसेप्ट को, इस पॉइंटर को रट लेना, नोट डाउन कर लेना। Although this will not be asked in the UPSC examination, but yes, this can be asked in the state PCS examination. तो इस चीज को ध्यान से याद कर लेना। जहां जहां स्टार मार्क करूंगा सिर्फ उन पॉइंटर्स को अलग से लिख लीजिएगा। ये ऑल्दो मैं आपको हर एक चीज समझा चुका हूं। अगर हम सूफीज्म की बात करें वो भी विद द टाइम डेवलप हुआ। और अगर हम अर्ली सूफीज की बात करें तो वो वॉन्डरर्स थे, जगह जगह के ऊपर भटकते हुए भगवान को पाने की कोशिश करते थे। And they also believe to live in a life of voluntary poverty, shunning all type of worldly pleasures. तो कल को अगर ये कंसेप्ट आ जाए कि अर्ली जो हमारे सूफी संत है इस तरह से भगवान को पाने की कोशिश करते थे, वो एकदम सही होगा कि जितना ज़्यादा हम वर्ल्डली प्लेजर्स के अंदर जाएंगे उतना ज़्यादा हम भगवान से दूर जाते जा रहे हैं। पर विद द टाइम क्या होगा कि जैसे प्रोग्रेशन होगा तो ये जो सूफी संत है वो वर्ल्डली प्लेजर्स को एक्सेप्ट करना शुरू कर देंगे स्टेट के साथ, मतलब कि जो पावर इन गवर्नमेंट है उसके साथ अपने एसोसिएशन को बढ़ा लेंगे। वो हम आगे चल के अभी पढ़ेंगे। So the basic doctrine of Sufism is that service to God is the service to humanity. Therefore, they transcended all religions and communal distinctions and have worked for promoting humanity at large. तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है कि जात पात से, कास्ट से, अनटचेबिलिटी से, रिलीजन के डिस्टिंक्शन से, हर एक चीज़ से दूर होने की बात करते हैं। और जब आप इस रास्ते के ऊपर चलते हो फिर उसके थ्रू भगवान को पाने की ये बात करते हैं। इस चीज़ को प्लीज़ ध्यान में रखिएगा। Now philosophy of Sufism. तो यहाँ पर कुछ इंपॉर्टेंट कंसेप्ट्स हमारे को देखने को मिलते हैं, जैसे कि फना। फना आपने पहले भी शब्द सुना होगा, spiritual merger of the devotee with Allah. इंसान ए कामिल which is a perfect human with all the good virtues. अगर हम ऐसे परफेक्ट ह्यूमन की बात करें तो बुद्धिज्म के अंदर इसको क्या कहा जाता है, बोधिसत्वास या फिर अरहात्स कहा जाता है।
अरहात्स और बोधिसत्वास, परफेक्ट ह्यूमन की अगर हम बात करें जिसमें सारे गुण हैं। और अगर हम जैनिज्म की बात करें तो इसी कंसेप्ट को वहां पर केवल ज्ञान का नाम दिया जाता है, जब किसी इंसान को प्रॉपर कंप्लीट नॉलेज मिल जाती है। तो ऑलमोस्ट हर एक चीज में कंसेप्ट आपको सेम ही देखने को मिलेंगे, बस शब्दों का वहां पर डिफरेंस है। सो जिक्र तौबा, remembrance of God at all the time, वहदत उल वजूद, ये कंसेप्ट आपको ध्यान में रखना है जहां पर मैं स्टार मार्क कर रहा हूं, which means one God for the entire universe, unity of God and being. And last में हमारे पास एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है जो कि है समा। बस इसके साथ कू फाया कू वाला वो कवाली लिख लो कि जब वो सारे बैठ के इकट्ठे होके गा रहे हैं वो एक समा है। Spiritual dance and music to promote their concept, but the dance is un Islamic, ये ताकि आपको याद रहे कि डांस और म्यूजिक अन इस्लामिक है according to the Bible, sorry Bible क्या है, कुरान। तो ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। और इस पूरे पीडीएफ को आप इस टेलीग्राम चैनल से डाउनलोड कर सकते हैं, सो प्लीज़ मेक श्योर कि यहाँ से आप डाउनलोड कर ले, because in the end content ही है जो आपको बाद में रिवाइज करना है, ये दोबारा से लेक्चर देखने की जरूरत नहीं है। अब फिलॉसफी ऑफ सूफिज्म की बात करते हैं। यहाँ पर जो सूफी संत थे वो मानते हैं कि जो भगवान है वो उनकी माशूक है, माशूक इन द सेंस वो उनका बिलवर्ड है, लवर है, और उनके वो उपासक हैं, उनको वो प्यार करते हैं। So this is the relation between माशूक एंड द आशिक। अगर कल को आ जाए कि इस कंसेप्ट के साथ सूफिज्म की शुरुआत हुई तो वो एकदम स्टेटमेंट जो है सही होगी that yes between the God and the human being there is a concept of माशूक एंड आशिक। पर बाद में जो और सेक्ट आएंगे जो कि ऑर्थोडॉक्स होते जाएंगे, जैसे हम नक्शबंदी सेक्ट की बात करें तो वो कहते हैं कि ये जो आपने कंसेप्ट बना लिया है माशूक और आशिक का, ये कंसेप्ट ही गलत है जहां से सूफिज्म की शुरुआत हुई, बट रादर आपको हमेशा भगवान से डर के रहना चाहिए, आप कभी भी उसको अपने बराबर के दर्जे के ऊपर नहीं रख सकते कि हम उससे प्यार कर रहे हैं, हम उसके आशिक हैं। ऐसे कंसेप्ट के ऊपर जब आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस होने लग जाएंगे तो आपको वेरियस सिलसिलास देखने को मिलते हैं, जिसको अभी हम आगे चल के डिस्कस करेंगे, पर यहाँ पर ये कंसेप्ट आप ध्यान में रखिएगा। So they stress on self discipline and consider sense of perception as an essential condition to gain the knowledge of God. तो सेल्फ डिसिप्लिन की जितना ज़्यादा आप डिसिप्लिन के साथ रहोगे एंड सेंस ऑफ परसेप्शन की किस तरह से आप दुनिया को देखते हो, ठीक है। So unlike Orthodox Muslim वो lay emphasis on external conduct, the Sufis on the other hand lays stress on inner purity, कि जितना आप अंदर से प्योर होगे, जितना आप अंदर से अच्छे होगे, वही सबसे मेन इंपॉर्टेंट चीज़ है। और अगर हम ऑर्थोडॉक्स मुस्लिम्स की बात करें तो वो कि आपका जो कंडक्ट है वो बहुत प्रॉपर होना चाहिए, कि जो लिखा गया है आपको एक्सटर्नल कंडक्ट प्रॉपर करना है, दैट इज पैरामाउंट। बट अगर हम सूफिज्म की बात करें तो वहां पर वो इंटरनल कंडक्ट की बात करते हैं कि आप क्या सोचते हैं, क्या क्या आप चीज़ें करते हैं, इन द सेंस ऑफ कि intentions are more important than the actions that you are doing. So this is a basic concept between बेसिक मुस्लिम धर्म एंड द जो हमारा यहाँ पर सूफी धर्म है। So history of Sufi movement की ये प्रोग्रेस किस तरह से हुआ, डेवलप किस तरह से हुआ, तो पहली स्टेज में हमारे को कानखा देखने को मिलता है, which is a tenth century के अराउंड यहाँ पर हमारे को है, also called as the age of golden mysticism. Khanqah एक ऐसा है जब सूफीज्म शुरुआत हुई, इसके जो एरियाज हैं, जो इसके कंसेप्ट्स हैं, फिलोसफीज हैं, उसने फाउंडेशन की, जो अभी मैं आपको सारा कुछ समझा के आया हूँ। सेकेंड स्टेज को कहा जाता है तरीका, जो कि ग्यारहवीं से लेकर फोर्टीन सेंचुरी के बीच में है, when Sufism was being institutionalized and tradition and symbols were being attached to it. And last stage है हमारे पास तरीफा, जो कि पंद्रहवीं सदी के बाद है, the stage when Sufism became a popular movement. ये कुछ भी आपको याद नहीं करना, सिर्फ आपके रेफरेंस के लिए है। जहां जहां important prelims point of view से मैं स्टार मार्क करूंगा, सिर्फ उस चीज़ों को रट लेना, उसके अलावा ज़रूरी नहीं है। सो now अगर हम इस पूरे प्रोसेस की बात करें, emerge in about eight century, जैसे जैसे इन्वेजन्स होने लगेंगे तो सूफी संत भी हमारे इंडिया में आएंगे। By the twelfth century the Sufis were organised under silsilas, जो कि ऑर्डर्स हैं बिटवीन अ गुरु एंड उसके डिसाइपल्स के बीच में, which is an unbreakable chain between the peer, the teacher and the murads, मतलब कि डिसाइपल्स, वो पास थ्रू मकम्मत। मकम्मत क्या है? Various stages in this process of experiencing communion with the divine, कि एक प्रोसेस है जिसके थ्रू आप भगवान को पा सकते हो। तो यहाँ पर सिर्फ आपने सिलसिलास का शब्द जो है ध्यान में रखना है कि सिलसिलास का मतलब क्या होता है, वो मैंने आपको समझा दिया। ऑल्दो कंसेप्ट बहुत बड़ा है, पर प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से सर्टेन रेलेवेंट एग्जांपल्स ही सिर्फ रहेंगे, उसी को आपको बार बार रटना है, उसके अलावा कोई और चीज़ ज़रूरी नहीं है। अब यहाँ पर क्या है कि जब कोई सूफी संत आएगा तो वो किसी एक जगह के ऊपर रहना शुरू करेगा, उसको कहा जाता है कानखा और the hospice. So the activities of these various Sufi orders were organised around khanqah. तो इसको आपको ध्यान में रखना है कि कानखा का मतलब क्या है, जहां पर सूफी संत रहेंगे, अपने टीचिंग्स को प्रमोट करेंगे, प्रीच करेंगे, और उस जगह के ऊपर जो अब लोग आना शुरू हो जाएंगे उसको कहा जाता है khanqah, which was laid down by Sheikh Peer और मुर्शिद who lived with his murads. और विद द टाइम ये जो कानखा है that will emerge as an important centre of learning and preaching, क्योंकि लोग आना शुरू हो गए हैं। एंड मैनी सूफीज इसी जगह के ऊपर फिर समा, जो म्यूजिकल कॉन्ग्रीगेशन है, उसको किया करेंगे। जैसे आपने वो मूवी के अंदर देखा था, वो समा इस कानखा को ही है। विद द टाइम इस कानखास के ऊपर मॉस्क बन जाएंगे। इस तरह से डेवलपमेंट होती चले जाएगी sufi movement की। So many Sufis enjoyed the sama or musical congregation in these khanqahs. In fact, Qawwali was developed during this time period only. और फिर क्या होगा, मान लो जिस गुरु के टीचिंग्स के हिसाब से वो पूरा कानखा बना है, तो विद द टाइम जब उनका देहांत होगा तो उस जगह को हॉली प्लेस बना दिया जाएगा और कहा जाएगा कि यहाँ पर आके आपने पिलग्रिमेज करनी है, कि आपने माथा टेकने आना है उनकी कब्र के ऊपर, क्योंकि यहाँ पर बैठ के उन्होंने प्रीचिंग की थी। आज के टाइम में आपने बहुत सारे डेरे देखे होंगे अ, अगर आप नॉर्थ इंडिया से बिलोंग करते हैं तो यहाँ पर तो बहुत ही सारे हैं जहाँ पर लोग माथा टेकने के लिए जाते हैं, पिलग्रिमेज करने के लिए जाते हैं, जस्ट बिकॉज कि वहाँ पर कोई सूफी संत रहा करता था और उसने उस जगह के ऊपर बैठ के प्रीच किया। अब जब इससे ही एक वेरियस आइडियोलॉजिकल डिफरेंसेस भी निकलेंगे कि कुछ जो ऑर्थोडॉक्स सेक्ट्स हैं सूफीज्म के अंदर वो कहेंगे कि जो आप माथा टेकने के लिए जा रहे हैं इन डेरों के ऊपर वो सही नहीं है, क्योंकि इस्लाम के हिसाब से आप सिर्फ मक्का मदीना में ही माथा टेक सकते हैं, तो आप गलत कर रहे हैं। वो विद द टाइम हम कवर करेंगे। So on the death of his peer, his dargah, that is, that is the tomb or shrine, became a center for his disciples and followers, and the siyaram or pilgrimage to the tomb of the Sufi saint soon emerged as an important form of ritual pilgrimage. And with the time हमारे को चार सबसे इंपॉर्टेंट सिलसिलास देखने को मिलते हैं, जो कि है चिश्तीस, शुरावादीस, कादरियाज एंड नक्शबंदीज। जब भी नक्शबंदी की बात आएगी तो हमेशा ये याद रखना ये ऑर्थोडॉक्स सिलसिला है। इसका मतलब क्या है कि पहले चिश्तीज आए, शुरावादीज आए, कादरियाज आए, और जब लोगों ने देखा कि ये सूफीज्म के साथ धर्म को बदलने की कोशिश की जा रही है, कि धर्म में जो इस्लाम में बेसिक टेनेंट्स है उसको बदलने की कोशिश की जा रही है, तो उनके अंदर से ही एक ऑफशूट निकलेगा जो कहेगा कि नहीं, जो हम कर रहे हैं वो गलत है, हमारे को दोबारा से रिवाइवल करने की ज़रूरत है according to the original tenets of the Islam और कुरान। तो ये आगे चल के हम पढ़ेंगे। जब भी नक्शबंदी की बात है तो इसी चीज़ को ध्यान में रखना कि यहाँ इस तरह से चीज़ें की जा रही थी। यहाँ तक सबको क्लियर है? प्लीज़ एक बार रिप्लाई कर दीजिए। अ, प्रताप राणा जी कह रहे हैं मेरी गर्लफ्रेंड छोड़ के चली गई है। ये समझो कि अभी जो चीज़ बहुत बड़ी लग रही है, आपको आज लग रहा है कि दुनिया ख़त्म हो गई है, तो इतना कुछ नहीं होता। अगर आप कुछ साल बाद पीछे मुड़ के देखोगे तो लगेगा बहुत नॉर्मल सी चीज़ थी। जो सबसे बड़ी चीज़ आपके पास है जो जा रही है वो है आपका समय, उसको स-, बचा लो। उस time, time is a biggest asset. अगर कल को कुछ बन जाओगे तो सब कुछ दोबारा से ठीक हो जाएगा। Rather than concentrating on the girlfriend who has gone, focus on the time which is going every second, और उस टाइम को यूटिलाइज करके अगर पढ़ लोगे तो उससे ज़्यादा फ़ायदा होगा। कल को ये सारा कुछ दोबारा से आता जाता रहेगा पर टाइम नहीं आएगा। यही टाइम है पढ़ने का, प्लीज़ उस चीज़ को अच्छे से पढ़ लो। हाँ, मोइनुद्दीन चिश्ती, चिश्ती सिलसिला से, औरंगज़ेब नक्शबंद सेक्ट से जुड़ा हुआ है। अगर हम औरंगज़ेब की बात करें, आपको छवि पता होगी कि Aurangzeb was a very orthodox Muslim, तो वो ना ही चिश्ती से जुड़ेगा, किससे जुड़ेगा? वो नक्शबंदी से जुड़ेगा। बेसिक हमारा एजेंडा। तो आइए अब शुरू करते हैं। सबसे पहले चिश्ती सिलसिला। अब चिश्ती सिलसिला जो बेसिक टेनेट्स ऑफ सूफीज्म है वो आपने सारा कुछ समझ लिया। अब इनमें से जो जो इंपॉर्टेंट चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है वो मैं आपको बता देता हूँ। So it was established by Khwaja Moinuddin Chishti, also known as Garib Niwaz, who moved to India during the invasion of Muhammad Ghori and settled down in Ajmer around 1260 CE. तो ये आपको ध्यान में रखना है कि मोइनुद्दीन चिश्ती किसके साथ आए थे, किस टाइम पीरियड के अंदर आए थे in the India during the invasion of Muhammad Ghori. तो ये चीज़ बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है।
His attitude towards non-Muslims was that of tolerance and therefore he won the respect of both Hindus and Muslim. और क्योंकि ये सूफीज्म का बेसिक कंसेप्ट है कि आपने यूनिवर्सल ब्रदरहुड मान के चलना है, सबके साथ इक्वालिटी रख के चलनी है, तो ये आपको रटने की जरूरत नहीं है क्योंकि सूफीज्म सिखाता ही यही है। अगर यहाँ पर ये आता कि वो बाकी धर्मों के साथ प्यार से नहीं रहते थे तो हम उस पॉइंट को रटते, क्योंकि वो अगेंस्ट द आइडियोलॉजी होता, against the basic understanding of the topic होता। पर क्योंकि उसी लाइन में है, कल को इसी तरह का वहां पर स्टेटमेंट भी आ जाए, हमारे को पता है कि सूफीज्म के अंदर होता ही ये था। तो जब तक आप ये नहीं समझोगे कि एक टॉपिक है, उस टॉपिक का कोई अंडरलाइंग थीम है, उस हिसाब से वो चीज़ें चल रही हैं, उसी में बहुत सारा कुछ आ जाएगा, तो आपको चीज़ें रटने के लिए बहुत कम वहाँ पर देखने को मिलेगी, बहुत कम चीज़ें हो रह जाएंगी जो रटनी पड़ेंगी। बाकी सारी हिस्ट्री आप समझ के कर सकते हो। यही मैं हर एक सीरीज़ के अंदर आपको समझाने की, करवाने की कोशिश कर रहा हूँ। So its philosophy was based upon the concept of pantheistic monoism, जो कि मतलब कि भगवान एक है, जो कि है वहादत अल वजूद। तो ये कंसेप्ट रट लेना, वहादत अल वजूद का मतलब क्या है कि एक ही भगव-, भगवान है, एक ही कंसेप्ट है, एक ही यूनिवर्स है, वगैरह वगैरह। पहले मैं आपको करवा भी चुका हूँ। सो, अब इनका जो फेम है, ये जो सिलसिला बड़ा कैसे होगा, after his death in the year 1230 C when his grave was visited by Sultan Muhammad bin Tughlaq. तो ये आपको ध्यान में रखना है कि किस संत के द्वारा, सॉरी किस किंग के द्वारा इनकी जो दरगाह को विजिट किया गया था। एंड लेटर ऑन अकबर ने भी सपोर्ट किया, जिसकी वजह से जो चिश्ती सिलसिला है और ज़्यादा सुर्खियों में आ जाएगा। एंड लास्ट में ये जो चिश्ती दिल्ली के अंदर हम बात करें, इसको किसके द्वारा बड़ा किया गया था? कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी। आज के टाइम में जो आप कुतुब मीनार जानते हो, अगर कोई बच्चा मेरे को बता सकता है कि ये कुतुब मीनार को किसने बनवाया था? टोटल तीन राजे थे जिन्होंने कुतुब मीनार के अंदर अपनी एडिशंस करी थी। सब, सबसे पहले स्टार्ट किसने किया था, फिर उसको कंप्लीट किसने करवाया था, लेटर ऑन जब इसके ऊपर बिजली गिर गई थी जिसकी वजह से एक बिल्डिंग को, एक मंजिल को नुकसान हो गया था, फिर एक राजा ने इसको रिपेयर करवाया था। In if case any student can tell me कि कुतुब मीनार को किसके द्वारा बनवाया गया था। तो ये जो कुतुब मीनार है वो इसी जो सूफी संत है कुतुबुद्दीन बख्तियार काकी के लिए बनाया गया था। ये चीज़ आपको ध्यान में रखनी है। Direct disciple of Khwaja Chishti under the patronage of slave dynasty. यहाँ पर लिखा ही हुआ है कि किसने बनाया है, तो आपका क्वेश्चन इनवैलिड हो गया मेरा, ठीक है। उसके बाद अगर हम Baba Farid जी की बात करें, जिनको गंजे शकर भी कहा जाता है, तो वो भी इसी ऑर्डर में से थे। And then we have Sheikh Nizamuddin Auliya, वो भी इसी चिश्ती, चिश्ती सिलसिला में से थे। So also known as Mehboob Ilahi, he is believed, believed in drawing close to God through renunciation of the world and service to humanity. Amir Khusro was his most famous disciple. यहाँ पर ओवरऑल आपको सिर्फ चीज़ों के बारे में थोड़ा बहुत अंदाज़ा होना चाहिए, हर एक चीज़ आपको रटने की ज़रूरत नहीं है। फिर दोबारा से कह रहा हूँ, सिर्फ अगर अंदाज़ा भी रह जाएगा दैट विल ऑल्सो वर्क। हाँ शाबाश शुभांकर, हाँ शाबाश जतिन। हाँ सबसे पहले ऐबक ने बनाया था एंड देन इल्तुतमिश ने।
देखिए जो हमारी हिस्ट्री की क्लास है वो चार से पाँच होती है और जो ज्योग्राफी की क्लास है वो पाँच बजे होती है। हिस्ट्री की क्लास हर रोज़ मंडे टू फ्राइडे चार से पाँच ही चलती है। ज्योग्राफी की क्लास पाँच बजे होती है। आई गेस कि कोई आ, कोई चीज़ आपको कंफ्यूज हो रहे होंगे। हाँ वेरी गुड, काफ़ी बच्चों ने सही आंसर दिया, शाबाश। सो दे बिलीव्ड इन, अब किन किन चीज़ों में वो बिलीव करते थे, यहाँ पर पहले बेसिक अंडरस्टैंडिंग है सूफीज्म को लेके, simplicity of life, humility and devotion to God, converse with the people in Hindavi which is the local dialect. तो बेसिक जो हमने अभी तक पढ़ा वही सारा कुछ है, तो याद कुछ नहीं करेंगे। Renunciation of worldly possession is crucial. हमने पढ़ा था कि जो अर्ली सूफीज थे वो यही मानते थे कि हाँ वर्ल्डली पोजेशंस को हमने छोड़ना है, तो वही यहाँ पर लिखा हुआ है, तो हम इसको याद नहीं करेंगे, बेसिक है। टॉलरेंस हम पहले पढ़ चुके हैं सूफीज्म का basic concept. Use of simple language and the refusal to accept any grant for the maintenance from the sultans. अब ये कंसेप्ट हमने पहले नहीं पढ़ा था, तो चिश्तीज के रिगार्डिंग इस कंसेप्ट को ध्यान में रखना कि वो मानते थे क्योंकि हम पूरी दुनिया के वर्ल्डली पोजेशंस को छोड़ चुके हैं तो हमारे को किसी भी तरह की जो चीज़ है स्टेट से, स्टेट का यहाँ पर मतलब है जो किंग है उससे एक्सेप्ट नहीं करनी है, ये चीज़ ध्यान में रखिएगा, ठीक है। So use of simple language and the refusal to accept any grant for the maintenance from the sultans, ये चीज़ आपको ध्यान में रखना। अगला जो शुरावादी सिलसिला आएगा वहां पर क्या है कि वो इस चीज़ को नेगेट कर देंगे और कहेंगे कि हम स्टेट से ग्रांट्स को एक्सेप्ट करेंगे अपने मेंटेनेंस के लिए। So this is the basic difference between the Chishti silsila and the Suhrawardi silsila. So the highest form of devotion to God was to redress the misery of those in distress, fulfilling the need of the helpless and the feed the hungry. तो ये ऑलमोस्ट हर एक धर्म में यही सिखाया जाता है, तो आप इस चीज़ के साथ पहले क्लियर है। Now we have Suhrawardi silsila. अब शुरावादी विद द टाइम थोड़े से ऑर्थोडॉक्स हो जाएंगे या फिर थोड़े बेसिक टेनेंट्स ऑफ जो सूफीज्म है उससे अलग जाएंगे और स्टेट से जो ग्रांट्स को एक्सेप्ट करने लग जाएंगे। So this order is noted for the severity of its spiritual discipline, की बहुत ज़्यादा स्पिरिचुअल डिसिप्लिन ये नहीं मानते। It was founded by Shihabuddin Suhrawardi in Baghdad, sorry बहुत ज़्यादा मानते, मैं ऑपोजिट बोल गया, and was established in India by Bahauddin Zakariya. तो ये आपने सिर्फ ये नाम ध्यान में रखना है, बहाउद्दीन जकरिया, कि उनके द्वारा इस शुरावादी सिलसिला को फॉर्म किया गया था, जैसे हमने वहां पर चिश्तीस के लिए मोइनुद्दीन चिश्ती का कंसेप्ट कवर किया था। हाँ शाबाश शुभंकर, शाबाश, ठीक है। So Iltutmish gave him the title of Sheikh al Islam, पर ये आपको ध्यान में नहीं रखना। Unlike the Chishtis, the Suhrawardis accepted the maintenance of grants from the Sultan. So यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है, and took active parts in the politics too.
So also Chishti's practices like bowing before imitation onto the silsila were rejected by the Suhrawardis. Basic मैं यहाँ पर क्या कहना चाहते हैं कि सिलसिला के आगे वो हर एक बंदा झुका करता था कि सबको सलाम करने के लिए, तो उस कंसेप्ट को भी शुरावादीस ने नेगेट कर दिया। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखेंगे। Active in the areas of Punjab and Sindh area, इस जोग्राफिकल एक्सप्लेनेशन को आपको नहीं ध्यान में रखना। नाउ ये किस चीज़ में बिलीव करते थे? They believed in the attributes of property. अब अभी तक हमने कवर किया था कि सूफिज्म वर्ल्डली पोजेशंस को डिनाउंस करता है, पर यहाँ पर शुरावादीस कह रहे हैं कि हम प्रॉपर्टी के एट्रीब्यूट में एक्सेप्ट करते हैं, तो ये चीज़ अब आप ध्यान में रखेंगे along with knowledge and हल which is the mystical enlightenment. They did not suppose, uh, support excessive austerities और सेल्फ मोटिफिकेशन, कि हम बहुत ज़्यादा दुख पीड़ा को सपोर्ट नहीं करते जिस तरह से बाकी इनिशियल सूफिज्म मानता था या फिर चिश्तीज मानते थे। कंपेरेटिवली विद द टाइम चीज़ें चेंज हो रही हैं, कंसेप्ट चेंज हो रहे हैं, तो इसी वजह से Suhrawardis they do not support excessive austerities और self mortification and they stressed on the observance of external form of religious belief and advocated a combination of ilm with mysticism. अब जब हमने सूफिज्म को स्टार्ट किया था उसका बेसिक कंसेप्ट क्या था कि इंटरनल कंडक्ट सबसे प्योर होना चाहिए as compare to the external conduct. पर विद द टाइम एक सूफिज्म उसमें से आया, सूफिज्म ने अपने कंसेप्ट्स बनाए, पर फिर दोबारा से इसमें चेंजेस आने लग जाएंगे and they will start going back to the original tenets of Islam. इसी वजह से observance of external forms of righteous belief ये सबसे ज़्यादा यहाँ पर पैरामाउंट है। तो एक चीज़ शुरू हुई, ऑफशूट निकला सूफिज्म। अब सूफिज्म को दोबारा से रिवाइव करने के लिए वापस लाया जाएगा ओरिजिनल टेनेंट्स की तरफ। जो चिश्तीज हैं, जो आप सूफिज्म को जानते हो, वो सबसे करीब चिश्तीज का ही आपको सिलसिला देखने को मिलेगा। अगर आप इस बेसिक कंसेप्ट को समझ जाओगे तो कल को आपका कोई भी क्वेश्चन गलत नहीं होगा। Then we have Naqshbandi silsila. It was established by Khwaja Bahauddin Naqshbandi. वहां पर बहाउद्दीन जकरिया था, यहाँ पर नक्शबंदी है, तो इस चीज को ध्यान में रखना। And later it was propagated by successor जो कि है शेख बाकी बिल्ला एंड शेख अहमद सरंदी। तो ये दोनों नाम भी आपको ध्यान में रखने because they are important. They were also known by the name of silent Sufis due to their practice of silent meditation of the heart. तो कल को आ जाए कि साइलेंट सूफीज किस सेक्ट को कहा जाता है, किनको कहा जाता है, या फिर practice of silent meditation of heart कौन करता है, सो उसका आंसर होगा नक्शबंदी सिलसिला। प्लीज इस चीज को भी नोट डाउन कर लेना। क्वेश्चन कल को इसी तरह से आएगा, बहुत बेसिक बहुत डायरेक्ट क्वेश्चन आएगा, पर क्योंकि बहुत ज्यादा बच्चे इसको नहीं करके जाते, इसको छोड़ के जाएंगे, so we will have an extra edge over there, क्योंकि ये फ्री के मार्क्स होंगे, क्योंकि हमने बहुत ज़्यादा भी डिटेल में नहीं गए, अब बहुत सुपरफिशियली चीज़ों को करा, पर फिर भी हमारे मार्क्स है और बाकी बच्चों से ज़्यादा आएंगे क्योंकि बाकी बच्चे इसको छोड़ के जा रहे हैं। तो ऐसे कंसेप्ट्स, ऐसे टॉपिक जो कि बाकी बच्चों को नहीं आते और हमारा थोड़ा सा टाइम लगा के हमारे को बहुत ज़्यादा रिटर्न दे के जा रहे हैं, so they are the golden topics जो कि अल्टीमेटली यूपीएससी प्रीलिम्स को हमारे को क्लियर करने में सहायता करेंगे।
So this silsila became popular during the reign of Akbar. It was radical in nature and had Aurangzeb as one of its follower, as Shubhankar ने कहा था यहाँ पर कमेंट सेक्शन के अंदर, शाबाश। सो, यहाँ पर क्या है, इनका बिलीफ क्या है, ऑब्जर्वेंस ऑफ द शरीयत लॉ। शरीयत लॉ क्या है, जो कि जो भी चीज़ें जो लॉ कुरान के अंदर लिखा गया है वो है शरीयत लॉ, मतलब कि दोबारा से हम ऑर्थोडॉक्स बनते जा रहे हैं in its purest traditional form and denounced all innovations और बिद्दत, मतलब कि जो जो हम चेंजेस कर रहे हैं बिद्दत, उसको ये डिनाउंस करते हैं। They attempted to purge Islam from all the liberals, की जो ये जो सूफी संत आ रहे हैं, जो सूफीज्म को इस्लाम को चेंज कर रहे हैं, उसको डिनाउंस करते हैं। They criticized all the liberal policy of Akbar, such as the high status accorded by Akbar to many non-Muslims and the withdrawal of jizya and the ban of cow slaughter. तो बेसिक आप इसको ऑर्थोडॉक्स इसके साथ लिख लीजिए, सिर्फ इतना ही आप ध्यान में रखेंगे। अगर ऑर्थोडॉक्स से मिलता जुलता कोई प्रोविजन आ जाए तो सही मान लेंगे, अगर कोई लिबरल प्रोविजन आ जाए तो उसको गलत कर देंगे, क्योंकि ये ऑर्थोडॉक्स एक्ट था। तो आपने सिर्फ एक शब्द ध्यान में रखना है और उस शब्द के हिसाब से जो प्रीलिम्स में क्वेश्चन आएगा उसको सही करने की कोशिश करेंगे। ये सारा कुछ रटने की जरूरत नहीं है। So, contrary to Chishtis, they maintained that the relationship between man and God was that of slave and a master and not of a belover and beloved. ये मैं आपको पहले भी समझा के आया हूं कि वहां पर सूफिज्म की शुरुआत माशूक और आशिक के कंसेप्ट से हुई थी, पर विद द टाइम उसको रिवर्स कर दिया जाएगा and over here the relationship it's started to become of slave and a god. तो ये चीज आपको ध्यान में रखनी है। सो नाउ दे अपोज जो भी लिबरल चीजें आ चुकी हैं, जैसे कि लिसनिंग ऑफ समा और religious music, the practice of pilgrimage to the tomb of saints. मैंने आपको बताया कि ये कहते हैं मक्का मदीना ही हम पिलग्रिमेज कर सकते हैं, ये चीजें आप नहीं करेंगे। Very good evening Roni. So strongly oppose interaction between Hindus and Shias. Shias आपको पता होगा कि मुस्लिम धर्म के अंदर दो तरह के सेक्ट हैं, शियाज और सुन्नीस, तो उन्होंने शियाज को मना बोलने के साथ बोलने से भी मना कर दिया। Now in the last we have Qadri Silsila, popular among the Punjab region and was initiated during the Mughal reign under the teachings of Sheikh Abdul Qadir and his sons. तो ये नाम आप ध्यान में रखोगे। जो बहुत फेमस सूफी संत है मियां मीर, जिन्होंने गोल्डन टेम्पल की फाउंडेशन रखी थी या फिर नींव रखी थी, वो इस कादरी सिलसिला को बिलोंग करते थे। कल को ये स्टेट पीसीएस में पूछा जा सकता है, प्लीज इसको नोट डाउन कर लीजिए। सो, अगर हम औरंगजेब के भाई की बात करें, दारा शिकोह की बात करें, उनकी बहन जहानारा, तो वो ये दोनों पर्सनैलिटीज इस कादरी सिलसिला के साथ ही जुड़े हुए थे, तो ये भी आपको ध्यान में रखना है। जैसे हम औरंगजेब की बात करें, so he was associated with the Naqshbandi silsila, क्योंकि वो ऑर्थोडॉक्स था, और ये जो कादरी सिलसिला है ये एक मिस्टिकल टाइप ऑफ सिलसिला है, मतलब कि मिस्टिक्स की बात करते हैं, स्पिरिचुअलिटी की बात करते हैं, तो ये चीज आप साथ में लिख लीजिए। Talks about mysticism and spirituality.
So the concept of Wahdatul or Wujud, meaning unity of existence or unity of being, that is to say God and his creations are one and small, वो उसमें मानते थे। The peers of this order dismissed orthodox elements and were more on the liberal side of the Sufi tradition. तो हमने शुरुआत चिश्ती से करी, चिश्तीस के थोड़ा सा ऑर्थोडॉक्स हम जाएंगे तो शुरावादी से आ जाएंगे, कंप्लीट ऑर्थोडॉक्स बनने की कोशिश करेंगे तो नक्शबंदी आ जाएंगे, और कादरीज एक अलग से सिलसिला था जो मिस्टिसिज्म एनलाइटनमेंट की बात करता है, वो चिश्ती से ही मिलता जुलता है। तो इस तरह से आप इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा। सो अदर इंपॉर्टेंट पॉइंट, जैसे हम तानसेन की बात करें तो एक और सिलसिला था जिसका, जिसका नाम है शतरी सिलसिला। So Tansen was a follower of this silsila, ध्यान में रखना है। Tansen is believed to have been a follower of Shatri Silsila and a disciple of Muhammad Ghaus, who was a renowned Sufi sant from the Shatri order in Gwalior, where Tansen was born and raised. Last में Muhammad Ghaus is said to have greatly influenced Tansen both spiritually and musically, पर आपको जो सिर्फ पॉइंट है वो सिर्फ इतना ही ध्यान में रखना। उसके अलावा मैंने जितने भी इंपॉर्टेंट टर्म्स हैं विद रिस्पेक्ट टू सूफीज्म सारा कुछ यहाँ पर दे दिया है। जैसे बाशरा और बेशरा, बेशरा की मतलब होते हैं which things are not bounded by the Shariat law, और जो चीज़ें शरीयत के हिसाब से इस्लामिक लॉ के हिसाब से वो है बाशरा, वो फॉलोज द, uh, इस्लामिक लॉ। तो इस तरह के कुछ कंसेप्ट्स हैं। ये जो पीडीएफ है मैं इस टेलीग्राम चैनल के ऊपर डाल दूंगा, प्लीज़ यहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। तो इसी के साथ जो हमारा सूफीज़म है, sufi movement है, वो सारा कुछ मैंने आपको समझा दिया जो आपके पेपर पॉइंट ऑफ व्यू से ज़रूरी है। ये नहीं है कि यही सिर्फ चार पांच सिलसिला है, बहुत सारे सिलसिला हैं, पर हम यूपीएससी पॉइंट ऑफ व्यू से कर रहे हैं। तो आप जब पहले इतना बहुत अच्छे से कर लेना, फिर उसके बाद अगर आपको लगे कि हीरो बनने की ज़रूरत है तो वो बन जाइएगा, पर मेक श्योर कि पहले आप इतनी चीज़ें ढंग से कर चुके हैं। <clears throat> हाँ, उस समय जब नॉर्थ इंडिया में सूफीज़म चलेगा तो उसी टाइम के अंदर साउथ इंडिया में bhakti movement की शुरुआत होगी। एकदम सही है Shubhankar ji. So this, with this we conclude the very big top, topic of our Bhakti and Sufi movement. Bhakti movement की पांच लेक्चर्स की जो कंपाइलेशन है वो यूट्यूब चैनल के ऊपर अगले हफ्ते तक आ जाएगी, तो आप उसको भी देख सकते हैं। उसका जो पूरा स-, पांच लेक्चर्स की जो पीडीएफ है वो मैंने टेलीग्राम चैनल पे शेयर कर दी थी, वहाँ से डाउनलोड कर लीजिएगा। sufi movement की भी कर दूंगा। तो भक्ति sufi movement हमने कर लिया, ऑर्थोडॉक्स सेक्ट सारे कर लिए, हेट्रोडॉक्स सेक्ट सारे, सारे कर लिए, टेम्पल आर्किटेक्चर सारा कर लिया। तो अब major chunk of culture we have covered till now in these two months, तो प्लीज़ अच्छे से उनको देख लीजिएगा।
और उसमें से ही मोस्ट प्रोबेबली क्वेश्चन आए हैं। पिछले पाँच साल में तो उसी से आए हैं, इस साल भी आ जाएंगे। और प्लीज़ उसको जब ढंग से कर लेंगे, कर लीजिएगा तो आप फिर और कॉन्फिडेंट हो सकते हैं हिस्ट्री को लेके। जैसे मैंने आपको हिस्ट्री करवाने की कोशिश की कि वो एक अंडरस्टैंडिंग के साथ चलेगी, ऐसा नहीं है कि आपको हर एक चीज़ रटनी पड़ेगी, बीच-बीच में चीज़ें हैं जो रटनी पड़ेंगी, पर अगर आपकी समझ होगी तो आप इस समझ को बाकी चीज़ों के अंदर भी इम्प्लीमेंट कर सकेंगे। And in this way I am trying to make a change in the history कि किस तरह से हिस्ट्री हम आसान समझ सकते हैं। नोट्स वगैरह सब कुछ दे दिए हैं, तो प्लीज़ अच्छे से पढ़ लीजिएगा। तो अगली बार मिलते हैं, अगले हफ्ते मिलेंगे और वहाँ पर हम टॉम्स के एक सीरीज़ को, सॉरी केव्स ऑफ इंडिया की सीरीज़ को शुरुआत करेंगे, केव्स ऑफ इंडिया। तो हर एक लेक्चर के अंदर मैं एक एक केव को कवर करता चलूँगा, जैसे भीमबेटका केव, इलोरा केव, उदयगिरी खंडगिरी केव्स, उसके अलावा अजंता केव्स। तो ये सारी केव्स हम एक एक करके कवर करेंगे ताकि मैं ज़्यादा से ज़्यादा आपकी मदद कर सकूं when it comes to history. तो मैं आशा करता हूं आपको लेक्चर सही लगा होगा। In case you have any suggestion with respect to any topic जो मैं आप सबके लिए कवर कर सकता हूं तो वो भी आप बता सकते हैं, मैं आपकी हेल्प करने की कोशिश करूंगा। और इन केस आपके पास कोई सजेशन भी है by which I can improve my teaching, और या फिर मैं ये करूं तो आपकी और ज़्यादा मदद हो सकती है, तो वो भी आप बता दीजिएगा, मैं उसको भी इम्प्लीमेंट करने की कोशिश करूंगा। So this was all from my side. Thank you so very much.